जाहिर है कारिक्रम में नज़र डालेंगे देश दुलियां और राज्य की पर्मुक खबरों पर सबसे पहले बात करेंगे अंतर राश्ट्रिय खबरों की अमेरिका ने उन रिपोर्ट्स को लेकर चिंता जाहिर की है जिन में दावा किया गया है कि इसराइल द्वारा लेबनान पर किये गए हमले में स्फेध फास्पोर्स का इस्तिमाल किया गया है अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी काउंसल के स्ट्रेटेजिक कम्यूनिकेशन के समनवयक जौन किर्भी ने सोंबार को कहा कि अमेरिका इस बारे में और ज्यादा जानकारी जुटा रहा है हूती नियंतरित यमन की तरफ से लौंच की गई एक करूज मिसायल ने सोंबार को वानिवजिक टैंकर पर हमला किया जिसमें उसमें आग लग गई हालांकि इस हादसे में किसी के हता हत होने की कोई जानकारी नहीं दी गई है अमेरिका के राष्ट्रपती पद के उमीदवार भारतिय मोलक के विवेक रामास्वामी को जान से मारने की धमकी देने वाले व्यक्ति को गिरफतार किया गया है आरोपी की पहचान 30 वर्षिय टाइलर एंडर्सन के तौर पर की गई है यूएस के नियाए विभाग के अनुसार अगामी कारिक्रम के लिए एंडर्सन ने दो हैरान करने वाले संदेश जारी किये थे और अब बात करेंगे रास्टे खबरों की महाठक स्केश चंदरशेखर 200 क्रोड रुपए के मनी लॉंडरिंग केस में जेल काट रहा है इस मामले में जैकलीन का भी नाम है और उनसे कई बार इस संदर्भ में पूच्टाच हो चुकी है हलांकि अभिनेतरी ने महाठक के साथ किसी तरह जुड़े रहने से इनकार किया है जैकलीन के इन दावों के बीच स्केश समय समय पर उनके लिए जेल से प्रेम पतर लिखता रहता है एक बार फिर थैंक्स गिविंग और क्रिस्मस के मौके पर उसने जैकलीन के लिए चिठी लिखी है भारत टी-ट्वेंटी में दक्षन अफरीका के हाथों बीते पांच वर्षों से कोई सीरिज नहीं हा रहा है तीन मैचों की सीरिज का पहला मैच बारिश धुल चुका है और अब सिर्फ दो मैच बचे हैं भारत के सामने सिर्फ सीरिज जीतने की ही चुनौती नहीं है बलकि अगले साल वेस्ट इंडीज और अमेरिका में होने वाले टी-ट्वेंटी विश्व कप से पहले उससे सिर्फ पांच टी-ट्वेंटी मैच खेलने है इनहीं पांच टी-ट्वेंटी के दम पर भारत को वि सबसे उपर है बात करेंगी प्रदेश की एहम खबरों की हिमाचल प्रदेश की सुखविंदर सिंह सुखु कैबिनेट में दो और मंत्रियों की एंट्री होने जा रही है जानकारी के अनुसार बिलासपुर से राजेश धर्मानी और कांगडा से यादविंद्र गोमा सुखु कैबिनेट में शामिल होंगे आज शाम करीब 4 बज कर 45 मिनिट पर राजभवन शिमला में शप्त ग्रहन समार होगा राजभवन सचीवाले की ओर से इस सबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है हिमाचल प्रदेश के कुछ भागों में पश्चिमी विक्षोब की सक्रियाता से मौसम ने सपताबाद फिर से करवट बदली है राज़य के कुलू और लाहुल घाटी में सो बार देर रात से लेकर सुबह नौ बज़े तक मौसम खराब रहा रोहतां के साथ बारा लाचा, सेवन सिस्टर प्रीक, हनुमान टिबास सहित उंची चोटियों में ताजा बर्फ बारी हुई है प्लानिंग एरिया शिमला और नगरनेगम की परीधी में तीन और चार मंजला भवन मालिकों को एटिक को रिहाईशी बनाने का फायदा जल्द मिल सकता है अभी सरकार ने अधाई मंजला तक एटिक की उन्चाई बढ़ाने की अनुमती दी है टीसीपी ने इस पर निर्णया लेने के लिए प्रदेश सरकार से अनुमती मांगी है बात करेंगे समाशार पत्रकी जमो कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने का केंदर सरकार का फैसला बरकरार रहेगा सुप्रीम कोड की पांच जजों की पेठ ने सोंबार को कहा कि आर्टिकल 370 अस्थाई प्रावधान था धर्मशाला में कॉंग्रेस सरकार के साल पुरा होने पर हुई रैली में सीम सुख्धु ने समाज के कमजोर और बेसहारा वर्गों के लिए एक नई घोशना की है जूनियर आफिस असिस्टेंट आईटी पोस्ट कोड 817 के मामले में कार्मिक विभाग को वीधी विभाग की एडवाईज मिल गई है बात करेंगे संपात की अप्रिष्ट की अंतत है एक साल की सरकार ने अपनी उपलबधियां जमीन पर सता हस्तांतरण की प्रासंगिकता साबित करने की हर संभव कोशिश कर दी इस लेख को आप जशन की गारंटी शीरसक के साथ संपात की अप्रिष्ट पर पढ़ सकते हैं इसके अलावा पांच राजियों में चुनाव नतीजे के निहितार्थ कुमार प्रशांत का लेख भी यहां छपा है लोकसभाद चुनाव में शोशल मीडिया की भूमिका रमेश पठानिया का लेख भी आप यहां पढ़ सकते हैं और छिलकों की छाबडी में हड़ी का स्वाद पिये सिधार्थ का लेख आपको पढ़ने को मिलेगा बात करेंगे रोजगार से जोड़ी कुछ जानकारी की भारतिय स्टेट बैंक ने 22 नवंबर को सरकल बेस अधिकारी के 5,280 पदों पर भरती के लिए पंजीकर्ण प्रक्रिया शुरू की थी शेडियूल के अनुसार आवेदन करने की अंतिम्तिती आज यानी 12 दिसंबर है इच्छु को में द्वार बिना देरी किये अधिकारिक वेबसाइट sbi.co.in पर जाकर इस भरती के लिए आवेदन कर सकते हैं जाहिर है कारिक्रम में इतना ही बने रहें दीवे हिमाचल टीवी के साथ